तनुश्री धनखड़ को भारतीय खेल प्राधिकरण की ओर से ट्रेनिंग के लिए दक्षिण अफ्रीका भेजा गया। तनुश्री के पिता व कोच जयसिंह धनखड़ ने बताया कि 17 जनवरी को दिल्ली से अफ्रीका के लिए रवाना हुई है। यह ट्रेनिंग दक्षिण अफ्रीका के प्रोटिया यूनिवर्सिटी में होगी। तीन सप्ताह की इस ट्रेनिंग में भारत के 21 एथलीट व चार कोच साथ में गए हैं। भारत सरकार का उद्देश्य है कि इन खिलाड़ियों को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की ट्रेनिंग में विदेशी खिलाड़ियों के साथ अभ्यास करवाने का अवसर मिले। यह खिलाड़ी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देश के लिए पदक जीत सकें। तनुश्री इससे पहले 2022-23 में राष्ट्रीय प्रतियोगिता में कई मेडल हासिल कर चुकी हैं। उसके इसी प्रदर्शन के आधार पर उनका चयन किया गया है। वन विभाग खेतड़ी ने वन क्षेत्र के वन जीव नील गाय के शिकार के आरोप में बड़ी कार्रवाई करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार किया है तथा दो बंदूकें जब्त की हैं। क्षेत्रीय वन अधिकारी विजय कुमार फगेड़िया ने बताया कि 16 जनवरी को खोल की ढाणी के ग्रामीणों से शिकायत मिली कि दो शिकारी वन क्षेत्र नील गाय का शिकार कर रहे हैं। इस पर विभाग की टीम ने त्वरित कार्रवाई करते हुए गोल की ढाणी पहुंचे और वहां पर एक नील गाय मृत अवस्था में मिली तथा मौके पर ही एक व्यक्ति को बंदूक सहित गिरफ्तार किया तथा दूसरा बंदूक छोड़कर भाग गया। टीम ने बड़ाऊ निवासी सुरेश कुमार बावरिया पुत्र पन्नालाल बावरिया को गिरफ्तार किया है। उसके कब्जे से एक देसी बंदूक जब्त की गई है। एक अन्य आरोपी बाकोटी निवासी मुकना बावरिया टीम को आता देख वहां से फरार हो गया। उसकी भी देसी बंदूक को जब्त कर लिया गया है। मौके पर मिले नर नील गाय के शव को कब्जे में लेकर रेंज कार्यालय लेकर आया गया है। पशु चिकित्सकों की टीम के द्वारा मेडिकल बोर्ड से पोस्टमार्टम करवाया गया है।
दिनांक सोलह एक दो हज़ार चौबीस को ग्रामीणों द्वारा सूचना दी गई कि खोल की ढाणी के पास एक नीलगाय का शिकार किया गया। शिकार मौके पे मैं स्टाफ के साथ पहुंचे तो वहां मौके पे एक नीलगाय मृत मिली और मौके पर सुरेश पुत्र पन्नालाल बावरी को डिटेन किया गया। डिटेन करने के बाद उसको रेंज कार्यालय लाया गया और मौके से ही दो बंदूकें बरामद की गई, जिनको सील कर अभी अनुसंधान जारी है और मुलजिम को माननीय न्यायालय में पेश किया जा रहा है।
नगर देव परमहंस पंडित गणेश नारायण बावलिया बाबा का वार्षिक मेला 18 जनवरी से शुरू होगा। 18 जनवरी की संध्या को पंडित गणेश नारायण जी के मंदिर परिसर में रात्रि जागरण होगा। 19 जनवरी को हर साल की भांति मेले का आयोजन होगा। इस दो दिवसीय मेले आयोजन को लेकर नगरपालिका प्रशासन द्वारा मंदिर के पीछे पड़तल भूमि बाईपास से मंदिर तक मेला आयोजन किया जाएगा। इसमें उपखंड प्रशासन, नगरपालिका प्रशासन, पुलिस प्रशासन के संयुक्त रूप से मौका मुआयना कर मेला प्रभारी अधिकारी संजय चौधरी, कनिष्ठ लिपिक नगरपालिका चिड़ावा को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। इस दौरान चिड़ावा एसडीएम, चिड़ावा थाना अधिकारी, डिप्टी चेयरमैन, पार्षद व अन्य अधिकारी व कर्मचारी मौजूद रहे। किसान सभा के बैनर तले नहर के मुद्दे को लेकर किसानों का धरना लाल चौक पर बस स्टैंड पर सोलहवें दिन भी जारी रहा, जिसकी अध्यक्षता महावीर सिंह यादव कलगांव ने की। धरना स्थल पर किसानों का कहना है कि पानी का अधिकार है, नहीं मिला तो छीन कर लेने से भी कोई गुरेज नहीं किया जाएगा। किसानों ने कहा कि मरता क्या नहीं करता की कहावत चरितार्थ होगी। हरियाणा सरकार हमारे पानी का दमन करने में कोई कसर नहीं छोड़ रही है, परंतु पहले तो कुओं से पानी से काम चल जाता था, लेकिन अब सिंचाई के लिए पानी नहीं बचा है।